आज हम बात करने वाले हैं National Park के बारे में, जो कि अगर एग्जाम के हिसाब से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देख लेते हैं National Park, rashtriya udyan. हमारे देश में राष्ट्रीय उद्यानों की जो संख्या है वो 106 है। अगर हम 2022 के आंकड़े देखते हैं तो अब तक मार्च 2022 तक हमारे देश में National Park की जो संख्या है वो 106 हो चुकी है। तो देख लेते हैं National Park. इसको जानने से पहले हमें जान लेते हैं कि National Park होता क्या है। जानना जरूरी है कि क्या होता क्या है ये National Park. देख लेते हैं। समृद्ध जैव विविधता वाला एक ऐसा क्षेत्र जहां एक या अनेक पारिस्थितिक तंत्र पाए जाते हैं, rashtriya udyan कहलाता है, National Park कहलाता है। एक या अनेक पारिस्थितिक तंत्र हो जहां पर, जहां पर एक, एक से अनेक, एक से ज्यादा पारिस्थितिक तंत्र हो, ऐसे स्थान को rashtriya udyan घोषित किया जा सकता है। आगे क्या है इसका इंपॉर्टेंस देख लेते हैं। इंपॉर्टेंस और महत्व, क्यों उसको बनाया जाता है, क्या चीजें जरूरी हैं। किसी ऐसे पारिस्थितिक क्षेत्र, इकोलॉजिकल एरिया को जिसमें जीव जंतुओं, fauna, वनस्पतियों, फ्लोरा, भू आकृति और जलीय महत्व का हो और जिसे संरक्षित किया जाना नितांत आवश्यक हो, vanya jeev sanrakshan अधिनियम 1972 के तहत राज्य सरकार उसे rashtriya udyan घोषित कर सकती है। इसमें 3 से 4 चीजें आई हैं जो कि जानना जरूरी है। ऐसा पारिस्थितिक क्षेत्र जिसमें जीव जंतुओं, जिसमें जीव भी हो, जंतु भी हो और वनस्पति भी हो, फ्लोरा, fauna और भू आकृति हो और जलीय महत्व के जलीय पारितंत्र हो, जलीय महत्व का हो और जिसे संरक्षित किया जाना नितांत आवश्यक हो। लग रहा है कि ऐसी चीजें नष्ट हो सकती हैं, तो क्या होगा, उसको, उसको संरक्षित किया जाना नितांत आवश्यक हो, संरक्षित करना बहुत जरूरी हो, क्योंकि अगर वो संरक्षित नहीं हुआ, उसको अगर बचाया नहीं गया तो वो चीजें खत्म हो सकती हैं, आने वाले समय में वो नहीं दिखाई देंगी। तो ऐसी चीजों को जरूरी है कि उनको बचाया जाए, उनको संरक्षित किया जाए, चाहे उसमें जीव हो, जंतु हो, वनस्पति हो, जलीय तंत्र हो या भू आकृति हो। भू आकृति भी इसमें रखी गई है। और vanya jeev sanrakshan अधिनियम 1972 के तहत, इसको vanya jeev sanrakshan अधिनियम 1972 के तहत बनाया जाता है। 1972 के तहत राज्य सरकार उसे rashtriya udyan घोषित कर सकती है। इसको घोषणा का अधिकार किसको है? राज्य सरकार को है। इसको rashtriya udyan घोषित कर सकती है। इनमें से कोई एक चीज भी हो सकती है, जीव जंतु, वनस्पति, भू आकृति या जलीय तंत्र, इनमें से कोई एक तंत्र भी हो सकता है, ये सारे तंत्र हो सकते हैं उसको बनाने के लिए। ये सभी चीजें उसके लिए जरूरी हैं।
आगे है राज्य सरकार, इसकी घोषणा का अधिकार किसको है? राज्य सरकार को है। यह अधिकार केंद्र सरकार ने राज्य को दे रखा है। आगे है विशिष्ट वैज्ञानिक शिक्षा व शोध कार्य रिसर्च वर्क के लिए इसके पेड़ पौधे, जीव जंतुओं की प्रजातियों तथा भू आकृतियों को उसके मूल रूप में संरक्षित किया जाना किया जाता है। ठीक है, विशिष्ट वैज्ञानिक शिक्षा व शोध कार्यों के लिए रिसर्च अगर वर्क करना है अगर वहां पे, तो इसमें भी ये ध्यान रखा जाता है कि उसका जो मूल है, मूल रूप है, उसको नष्ट ना किया जाए, उसमें कुछ बदलाव ना किया जाए, उसको जैसा है वैसे ही रखा जाए। इस तरह से आपको रिसर्च वर्क करना है कि उसको नुकसान ना हो। अगर वो नुकसान होगा तो अपने रूप को बदलेगा या वो नष्ट भी हो सकता है। शोध कार्यों के लिए या साइंटिफिक जो भी एजुकेशन है उसको देखते हुए ये ध्यान रखा जाता है कि उसकी, उसमें छेड़छाड़ नहीं की जानी चाहिए, चाहे वो पौधा हो, जीव जंतु हो या कोई <coughs> भू आकृति हो या कोई जलीय तंत्र हो, इस चीज का ध्यान रखा जाता है। <coughs> अगर किसी तरह का रिसर्च वर्क चल रहा है, कुछ भी चल रहा है, एजुकेशनल वर्क चल रहा है, तो उसमें छेड़छाड़ नहीं की जा सकती उन चीजों में, इसके द्वारा इस चीज का ध्यान रखा जाता है। कुछ और चीजें हैं जो देख लेते हैं। इसके अंदर सिर्फ मॉनिटरिंग की जा सकती है। National Park के अंदर सिर्फ मॉनिटरिंग के लिए परमिशन है और किसी भी चीज के लिए परमिशन नहीं है। रीजन, इसके अंदर Wildlife Protection Act 1972 लागू कर दिया जाता है। जो National Park होता है पूरा, इस पूरे National Park के अंदर Wildlife Protection Act 1972 लागू कर दिया जाता है। जैसे ये लागू होता है, इसमें किसी भी तरह की एक्टिविटी को रोक दिया जाता है, उसको प्रतिबंधित कर दिया जाता है, क्योंकि इसके किसी एक पार्ट को नहीं रोका जाता, मतलब पूरे पार्ट में जहां तक वो बनाया जाएगा National Park, जो जो बाउंड्री होंगी उसके अंदर किसी भी तरह की एक्टिविटीज को रोक दिया जाएगा। ये इस Wildlife Protection Act के तहत आता है। अब National Park में इन सभी चीजों को रोक दिया जाता है। अब इसकी घोषणा हम पहले बता चुके हैं, राज्य सरकार इसकी घोषणा कर सकती है। इसको बनाने का अधिकार किसको है? राज्य सरकार को है। इसमें क्या है, सभी का समान रूप से संरक्षण किया जाता है। अगर इसमें कोई भी है, जैसे पेड़ है, पौधा है, जलीय तंत्र है या भू आकृति है, किसी भी तरह का पेड़ हो, पौधा हो, जंतु हो, जो भी इसके अंदर आएंगे उनका समान रूप से संरक्षण किया जाएगा। लेकिन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के अंदर क्या होता है, उसके अंदर किसी खास प्रजाति को संरक्षित किया जाता है, लेकिन इसके अंदर जितने भी जीव जंतु आएंगे या वनस्पति आएंगी या और अलग अलग तरीके के तंत्र आएंगे, उन सभी को समान रूप से संरक्षित किया जाएगा, उनका बचाव किया जाएगा। ठीक है, और मैंने बताया लाइफ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में किसी खास स्पीसीज को एक स्थान दे दिया जाता है, उसको छेड़छाड़ से मना कर दिया जाता है, लेकिन इसमें सभी को बराबर जो भी इसमें आएगा उनको समान रूप से संरक्षण प्राप्त होगा, बचाव कार्य चलता रहेगा। इसमें किसी भी तरह की एक्टिविटीज नहीं हो सकती। क्या क्या नहीं हो सकता इसमें? एजुकेशनल वर्क नहीं हो सकता, जो नॉर्मली बायोस्फीयर रिजर्व और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में होता है उस तरह का वर्क नहीं हो सकता। इसमें रिसर्च हो सकता है थोड़ा बहुत, इसमें ट्रैवलिंग बिल्कुल नहीं हो सकती। इसमें थोड़ा बहुत रिसर्च वर्क हो सकता है। एजुकेशन के पर्पज से जो भी होगा उसमें ध्यान रखा जाएगा कि किसी भी तरह की छेड़छाड़ वहां की चीजों से नहीं होनी चाहिए। आगे है एग्रीकल्चर बिल्कुल नहीं हो सकता इसके अंदर, एग्रीकल्चर के लिए पूरी तरह मना कर दिया गया है। हंटिंग बिल्कुल नहीं हो सकता। एच ह्यूमन एक्टिविटीज के लिए पूरी तरह से मना कर दिया गया है। इसमें सिर्फ जो मैंने बताया था बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर भी, इसमें सिर्फ अधिकारी और कर्मचारी जा सकते हैं जो कि इससे रिलेटेड हैं, जिनके हाथ में इसको संरक्षण है। तो ये था हमारा National Park, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको जानना बहुत ज़रूरी था। तो अगर आप एज it is इसको सही से याद कर लेते हैं, समझ जाते हैं, तो गारंटी है ये कि आपका एक भी क्वेश्चन खराब नहीं हो सकता। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।